SK11 EXPERT channel में आपका स्वागत करता हूं। तो आज की इस वीडियो में मैं यहां पर बात करने वाला हूं जो आपको यहां पर आईसीसी अंडर 19 वर्ल्ड कप का यहां पर जो ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 वर्सेस श्रीलंका अंडर 19 के बीच में जो आपको मैच खेला जाता दिखेगा, इसके बारे में गाइस मैं यहां पर बात करूंगा। एकदम अच्छे से डिटेल में मैं आपको सारा कुछ इस वीडियो में बताने वाला हूँ। दोनों टीम्स एक एक मैच खेल चुकी है टूर्नामेंट पर, तो हम उस मैच के भी स्टैट्स देखेंगे, साथ में हम वार्म अप मैच का स्टैट्स देखेंगे और भी मैं गाइस कुछ आपको स्टैट्स दिखाने वाला हूं जो कि आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और गाइस एक एक प्लेयर का आपको एनालिसिस इस वीडियो में मिलेगा गाइस, ठीक है। तो आप वीडियो को बिल्कुल भी मिस मत करिएगा, प्लीज़ गाइस वीडियो को शुरू से अंत तक देख, देखते रहिएगा, ठीक है। बहुत ज़्यादा मेहनत से मैं आपके लिए वीडियोस बनाता हूँ, लेकिन आपका जो सपोर्ट है पिछले कुछ वीडियो से बहुत ख़राब है गाइस। प्लीज़ गाइस इस वीडियो में अपना अच्छा सपोर्ट दिखाइए, क्योंकि अगर आप लोग ही सपोर्ट नहीं करेंगे देन गाइस मुझे वीडियो बनाना बंद करना पड़ेगा और मैं नहीं चाहता हूं कि मैं वीडियो बनाना बंद करूं, क्योंकि गाइस अगर मैं वीडियो नहीं बनाऊंगा तो गाइस आप लोग बहुत कुछ मिस करेंगे। क्योंकि सिर्फ आप टीम अगर कॉपी पेस्ट करेंगे मेरी टेलीग्राम चैनल से तो उससे गाइस आप कभी भी एक अच्छा फैंटेसी प्लेयर नहीं बन पाएंगे, ठीक है। इसलिए मैं हमेशा कहता हूँ वीडियो की इंपॉर्टेंस बहुत ज़्यादा है, जो वीडियो देखेगा वही इस फील्ड में अच्छा कर सकता है, ठीक है। तो जो लोग वीडियो देख रहे हैं उनसे मैं मैं रिक्वेस्ट करता हूँ कि वो प्लीज़ गाइस जितना ज़्यादा हो सके वीडियो को लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ठीक है। अगर आप लोग थोड़ा सपोर्ट करेंगे तो मैं भी गाइस आपके लिए यहाँ पर मैक्सिमम मैचेस की वीडियोस लाने की पूरी ट्राई करूंगा, ठीक है। अब चलिए गाइस हम इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं। मैच के बारे में बात करने से पहले जिन जिन लोगों ने हमारे टेलीग्राम चैनल पर अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो सबसे पहले वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आप लोग जाइए, जिन्होंने हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो, और वीडियो के डिस्क्रिप्शन में जाइए, वहाँ पर पहला लिंक ही हमारे टेलीग्राम चैनल का आपको मिलेगा। आप उस पर क्लिक कर कर सबसे पहले हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन कर लीजिए, ठीक है। सब कुछ गाइस हमारे टेलीग्राम चैनल पर आप सबके लिए फ्री है, कोई आपसे पैसा नहीं लिया जाता है, एकदम फ्री में गाइस मैं आपको सब कुछ प्रोवाइड करता हूं। इस मैच की भी फाइनल टीम अपडेट आपको एकदम फ्री में मिलेगी। साथ में हमारे टेलीग्राम चैनल पर आपको मैक्सिमम मैचेस की फाइनल टीम्स अपडेट मिलती है, क्रिकेट के अलावा कबड्डी मैचेस की भी टीम्स मिलती है और साथ में गाइस कमाल की Betting Prediction भी मिलती है। सब कुछ फ्री है, कोई आपसे पैसा नहीं लिया जा रहा है। तो मैं आपके लिए इतना कुछ कर रहा हूँ, तो बस आपसे मैं कुछ और नहीं मांग रहा हूँ गाइस, ठीक है। मैं आपसे कभी भी पैसे नहीं मांगूंगा, सिर्फ गाइस अगर थोड़ा आप सपोर्ट मुझे करेंगे तो वही मेरे लिए बहुत है, ठीक है। तो अपना सपोर्ट मुझ पर बनाए रखिए, मैं अपना बेस्ट देता रहूंगा। अब चलिए गाइस हम इस मैच के बारे में बात कर लेते हैं। सबसे पहले हम यहाँ पर क्या करते हैं, ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 जो पहला मैच खेली है इस टूर्नामेंट में वेस्ट इंडीज़ के खिलाफ, उनका हम स्टैट्स देख लेते हैं, ठीक है। तो ये ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 का पहले मैच का बैटिंग का स्टैट्स है। इसमें देखेंगे तो कॉरे मिलर, इन्होंने जीरो की ओपन करने आए थे। विले विले ने 86 किए और गाइस इनका सिलेक्शन बहुत कम था और हमने इनको पिक किया था, आपको याद होगा तो, ठीक है, और बहुत अच्छा खेले थे। और मैंने लास्ट वीडियो में भी जब बनाई थी ऑस्ट्रेलिया का पहला मैच का वीडियो, मैंने बोला था कि यहाँ पर जो कूपर कॉनोली इनके कैप्टन है, इन्होंने विले की काफ़ी ज़्यादा तारीफ़ की है कि वो एक काफ़ी अच्छे बैट्समैन, और मैंने उनकी वीडियो भी देखी, काफ़ी ज़्यादा मेहनत करते हैं विले गाइस, ठीक है, तो ध्यान रखिएगा काफ़ी अच्छा प्लेयर है। इसाक हिगिंस, इन्होंने नौ रन किए, ठीक है। कूपर कनोलो कैप्टन, इन्होंने तेईस किए। एन राधा कृष्णन इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर में से एक, उन्होंने इकतीस किए और कैम्पेबल केलावई ने यहाँ पर दस किए, ठीक है। कैम्पेबल केलावई भी बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, उनकी भी कैप्टन ने तारीफ की थी, लेकिन उनका थोड़ा बैटिंग ऑर्डर नीचे है, इसलिए इनको ग्रैंड लीग के लिए मैं सजेस्ट करूंगा, ठीक है। स्मॉल लीग में ज़्यादा मैं ध्यान नहीं दूंगा, ठीक है। लास्ट मैच में भी मैंने वीडियो टीम में इनको लिया था, लेकिन जब मैंने देखा इनका बैटिंग ऑर्डर नीचे है तब मैंने इनको ड्रॉप करके विले को ले लिया, ठीक है। तो ये ध्यान रखिएगा, ये पहले मैच का बैटिंग का स्टैट्स था। पहले मैच का बॉलिंग का स्टैट्स देखेंगे तो टॉम वाइटने ने गाइज यहाँ पर तीन विकेटें निकाली। इनके बारे में मुझे सही में ज़्यादा पता नहीं था, मैंने स्टैट्स वैसे लास्ट में आपको भेजा था, लेकिन स्टैट्स भी कुछ खास नहीं था, लेकिन इन्होंने बॉलिंग बहुत तगड़ी की, ठीक है। उसके अलावा विलियम साल्जमान ने एक विकेट लिया और यहाँ पर आयदान काहिल ने मात्र तीन ही ओवर डाला। हरी कर हरिकरत वा, वा, वाजवा जो कि इस टीम के एक इंपॉर्टेंट बॉलर हैं, ठीक है, उनको कोई विकेट नहीं मिला, ठीक है, लेकिन ध्यान रखिएगा ये बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अभी स्टैट्स में दिखाऊंगा इनका तब आपको पता चलेगा। एन राधा कृष्णन ने यहाँ पर तीन विकेटें निकाली। एन राधा कृष्णन बहुत तगड़े ऑलराउंडर हैं, बैटिंग से रन्स भी कर सकते हैं, साथ में लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स, साथ में ऑफ ब्रेक, ऑफ ब्रेक अलग ही टाइप से डालते हैं, दोनों हाथ से बॉलिंग कर सकते हैं। कूपर कनोली कैप्टन, इन्होंने भी गाइस बॉलिंग कर ली और तीन विकेटें ये भी लेकर गए थे, ठीक है। तो पहला मैच में ऑस्ट्रेलिया की टीम काफ़ी अच्छा खेली, ठीक है, तो मेरे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया ही इस मैच में फेवरेट है। वैसे श्रीलंका भी अच्छी खेली है, लेकिन फिर भी गाइस ऑस्ट्रेलिया मेरे हिसाब से ज़्यादा फेवरेट रहेगी। अब एक बार वार्म अप मैच का भी आप स्टैट्स देख लीजिए, मैं ऑलरेडी आपको बता चुका हूँ लास्ट वीडियो में, तो मैं एक्सप्लेन नहीं करूँगा। ये बैटिंग का स्टैट्स था वार्म अप मैच का और ये बॉलिंग का स्टैट्स था, ठीक है। उसके अलावा इंटरव्यू भी मैंने आपको एक्सप्लेन किया था लास्ट मैच में, यहाँ पर जब कैप्टन का इंटरव्यू हुआ था कूपर कनोली का, उन्होंने बोला था कि विले और कैम्पेबल की कैम्पेबल कैलावी की काफ़ी तारीफ़ की थी कि बहुत अच्छे बैट्समैन हैं, ठीक है। उसके अलावा निभ राधा कृष्णन के बारे में भी उन्होंने बोला था कि वो दोनों आर्म से बॉलिंग कर सकते हैं, तो उनके बारे में भी वो काफ़ी ज़्यादा एक्साइटेड हैं। और साथ में हरी करित वाजवा के बारे में भी उन्होंने तारीफ़ की थी, ठीक है, और बोला था उनके बारे में कि उनका बहुत बड़ा रोल इस टूर्नामेंट में रह सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा बाजवा मेरे हिसाब से इस मैच में बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे। अब गाइज मैं आपको जो स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, ठीक है, वो स्टैट्स आपको कोई नहीं दिखाएगा, ठीक है, इसकी मैं गारंटी लेता हूँ। ये गाइज मैंने स्टैट्स बहुत ज़्यादा मेहनत से सर्च की है। सबसे पहले गाइज ये जॉर्ज विले का स्टैट्स है, ठीक है, यहाँ पर विले का स्टैट्स है जो कि ओपन करते हैं, इनका डोमेस्टिक सीजन का स्टैट्स है इस सीजन का। देखिए गाइस चौदह मैच खेले जिसमें सात सौ तेरह रन है, चौवन का उनका बैटिंग एवरेज है, ठीक है। तो देख लीजिए कितना तगड़ा स्टैट्स है। नेक्स्ट गाइस केलावाली का देख सकते हैं, यानी कि कूपर केलावाली का, ठीक है, जिनके बारे में कैप्टन ने काफ़ी तारीफ की थी। उन्होंने इस इस सीजन आठ मैचेस में चार रन की है 48 के बैटिंग एवरेज के साथ, साथ में उन्होंने तीन विकेटें भी निकाली है। बॉलिंग इनसे ज़्यादा आप एक्सपेक्ट ना करें गाइस, ठीक है, लेकिन एज अ बैट्समैन ये बहुत अच्छे हैं, कैप्टन ने भी इनकी तारीफ की है, तो ग्रैंड लीग की पिक है ये, ध्यान रखिएगा इनका। उसके अलावा इसक बी हिगिंस के बारे में आते हैं, ये भी ठीक यहाँ पर गाइज यहाँ पर ऑलराउंडर है, बॉलिंग करने का तो पहले मैच में मौका मिला नहीं, लेकिन इनका स्टैट्स अच्छा है इस सीजन का। पंद्रह मैचेस में उन्होंने छः सौ इक्यासी रन किए हैं, बावन का उनका बैटिंग एवरेज है और सात विकेटें भी है, ठीक है। तो वैसे तो ये भी ग्रैंड लीग के ठीक पिक बनते हैं गाइज, क्योंकि वो वन डाउन भी आ रहे हैं, तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा, इनको भी आप कुछ ग्रैंड लीग की टीम्स में जरूर ट्राई कर लीजिएगा। फिर आते हैं निव राधा कृष्णन, इस टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर। उन्होंने इस सीजन 15 मैचेस में 622 रन किए हैं, इकतालीस का बैटिंग एवरेज है और 14 विकेटें हैं। अब अब गाइज इससे कमाल का स्टैट्स आपको क्या चाहिए, इतना कमाल का गाइज इनका स्टैट्स है इस सीजन का, ये हमारे लिए मेरे हिसाब से सबसे बेस्ट कैप्टनसी के ऑप्शन बनते हैं। फिर नेक्स्ट आते हैं टॉम वाइट ने, इनका देखिए गाइज स्टैट्स कुछ खास नहीं था इसलिए मैंने टीम में नहीं लिया था। तेईस मैच में इनके चौदह विकेटें ही थे और बैटिंग में दो सौ उनतीस रन थे, लेकिन बैटिंग से ज़्यादा उम्मीद मत रखिए, भले हिटिंग कर ले, लेकिन विकेट्स कुछ ज़्यादा नहीं थे इसलिए गाइज मैंने पहले मैच में नहीं लिया था, लेकिन इन्होंने बॉलिंग कमाल की गाइज की, ठीक है, तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। उसके अलावा गाइज अभी जो दो प्लेयर का मैं आपको स्टैट्स, एक प्लेयर इनका भी देख लीजिए, हरिकरत बाजवा, जिनकी कैप्टन ने काफ़ी तारीफ की थी, ठीक है, इनके आठ मैचेस में पंद्रह विकेटें थी, ठीक है, ध्यान रखिएगा ये मिस्ट्री स्पिनर है, तो आप इनका ध्यान रखिएगा, ये अच्छा कर सकते हैं, ठीक है गाइज। तो इनका मैं बार बार रिपीट कर रहा हूँ, ये बहुत अच्छे डिफरेंशियल पिक रहेंगे। हरिकरत बाजवा विकेट टेकर हैं, पहले मैच में विकेट ना मिला हो, लेकिन गाइस ये मेरे हिसाब से बहुत अच्छे डिफरेंशियल रहेंगे, ठीक है। अभी जो दो प्लेयर का स्टैट्स मैं आपको दिखा रहा हूँ, जैक सिनफील्ड का, जिन्होंने इस सीजन चौदह मैच में अट्ठारह विकेट ली है, पहला मैच ये नहीं खेले थे, तो बाई चांस अगर खेलते तो आप स्टैट्स देख लीजिए। साथ में जैक निस्बेत का भी देख लीजिए, इन्होंने नौ मैच में ग्यारह विकेटें निकाली है, ठीक है। तो आप इन दोनों प्लेयर का भी स्टैट्स देख कर रखिए, बाई चांस दोनों में से कोई आता है तो आपके पास इनका स्टैट्स रहेगा, ठीक है। तो ऑस्ट्रेलिया टीम के बारे में सारा कुछ मैंने डिटेल में आपको बता दिया, इससे ज़्यादा आपको और कोई नहीं बताएगा, ठीक है, इस बात की मैं गारंटी लेता हूँ। अगर गाइज आपको अभी तक वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक कर दे, अगर आपने अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किया है तो। अब चलिए हम आगे बढ़ते हैं, श्रीलंका अंडर नाइनटीन के बारे में बात कर लेते हैं, उनका हम पहला मैच का स्टैट्स देख लेते हैं। तो श्रीलंका अंडर नाइनटीन की टीम के गाइस बैटिंग उतना अच्छा नहीं कर पाए स्कॉटलैंड के खिलाफ, लेकिन जो उनकी ताकत है बॉलिंग, उन्होंने अच्छा परफॉर्म किया, जिसके चलते वो चालीस रनों से पहला मैच स्कॉटलैंड अंडर नाइनटीन से जीत गई। अगर आप इनका बैटिंग का स्टैट्स देखेंगे तो इसमें अट्ठाईस रन किए विक्रमा सेकरा ने, ठीक है, डैनियल रन आउट हो गए चार रन पर, सदीसा राजापक्षा एक इंपॉर्टेंट इनके प्लेयर हैं, इन्होंने चौबीस किए, पवन पाथी राजा ने जीरो किए, सोमा राथे ने पाँच किए, साकुना लियांगे इन्होंने पचासी गाइज कर लिए, ठीक है, सरप्राइजलिंग, ठीक है, इनसे मुझे उतना ज़्यादा उम्मीद नहीं था, लेकिन बहुत तगड़ा खेल गए, ठीक है। उसके अलावा वेलागे इनके कैप्टन सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर में से एक, एक उन्होंने दस रन किए, ठीक है, और यहाँ पर रवीन डी सिल्वा ने भी तीस किए, और इनके यहाँ पर विकेट कीपर रॉड्रिगो नहीं है, ये ध्यान रखिए, ये क्रिकबज ने गलत मेरे हिसाब से लिखा है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा आप थोड़ा सा। यहाँ पर मैं विकेट कीपर कंफर्म कर दूंगा आपको टेलीग्राम चैनल पर। ये बॉलिंग का आप एक बार स्टैट्स देखेंगे, रॉड्रिगो ने चार ओवर डाला, कोई विकेट नहीं मिला, लेकिन अच्छी बॉलिंग की। चमिंडो विक्रमा सेकरा ने चार ओवर डाला, इनको भी कोई विकेट नहीं मिला।
वनुजा सहन जो कि अच्छे यहाँ पर लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स बॉलर हैं, उन्होंने 10 ओवर में एक विकेट निकाली। सिबॉन डैनियल ये भी बॉलिंग कर सकते हैं, ओपनिंग भी करते हैं, इन्होंने सात ओवर की लगभग बॉलिंग में दो विकेटें ली। इनके सबसे इंपॉर्टेंट बॉलर दुनित वेलागे, इन्होंने पाँच विकेटें ली गाइस, ये भी लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालते हैं, तो आप इनका भी ध्यान रखिएगा। सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर श्रीलंका के यही है, ठीक है। अगर श्रीलंका को कुछ करना है तो वेलागे को ही कुछ करना होगा। उसके अलावा राजा पक्षा ने दो ओवर डाला। रविन डी सिल्वा लेग स्पिनर है, तो ये भी अच्छे डिफरेंशियल पिक इस मैच में रहेंगे, इन्होंने आठ ओवर डाला लेकिन कोई विकेट मिला नहीं। मतीसा पथिराना ने पाँच ओवर डाला, ये फास्ट बॉलर है टीम के, इनको एक विकेट मिला, ठीक है। तो ये गाइज यहाँ पर श्रीलंका अंडर 19 का पहले मैच का स्टैट्स था बैटिंग एंड बॉलिंग का। अब यहाँ पर वार्म अप मैच का आप एक बार स्टैट्स देख लीजिए, ये ऑलरेडी एक्सप्लेन कर चुका हूँ तो मैं नहीं बताऊंगा, ठीक है। ये बैटिंग का है वार्म अप मैच का, उसके अलावा ये बॉलिंग का है वार्म अप मैच का, ठीक है। तो ये स्टैट्स आप ध्यान रखिएगा। उसके अलावा गाइज अब मैं आपको एक बार यहाँ पर अंडर 19 एशिया कप जो हुआ है अभी रिसेंट में, उसमें श्रीलंका की टीम खेली थी, उसका भी मैं आपको स्टैट्स दिखा देता हूँ। तो ये आप यहाँ पर देख सकते हैं, रन्स के मामले में सदीसा राजापक्षा ने सबसे ज़्यादा एक सौ इक्यानवे किए थे और विक्रमा सिंघे ने एक सौ उनासी, पवन पाथिराजा ने एक सौ एक किए थे, डैनियल ने अठहत्तर, सोमानाथे ने पचहत्तर और वेलागे ने तिरसठ। विकेट्स के मामले में वेलागे ने दस विकेटें ली थी, पाथिराना ने छः विकेटें, मैथ्यू ने चार विकेटें, रविंद्र डी सिल्वा ने चार विकेटें, सदीसा राजापक्षा ने तीन विकेटें और गाइस सीबॉन डैनियल को दो विकेट यहाँ पर मिला था, ठीक है। तो ये इनका अंडर 19 एशिया कप का स्टैट्स है जो कि अभी रिसेंट में हुआ है, तो ये भी स्टैट्स काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, तो आप इनका भी गाइस ध्यान रखिएगा, ठीक है। तो अब मैंने श्रीलंका अंडर 19 टीम के बारे में भी आपको सारा कुछ डिटेल में एक एक करके बता दिया, ठीक है। अब चलिए गाइस हम यहाँ पर अपनी टीम डिस्कस कर लेते हैं। टीम डिस्कस करने से पहले गाइस ये हमारा टेलीग्राम चैनल है, अगर आपने अभी तक ज्वाइन नहीं किया है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी आपको पहला लिंक मिल जाएगा, आप वहाँ पर वहाँ से भी ज्वाइन कर सकते हैं। नहीं तो आप अपने टेलीग्राम में जाकर अगर SK11 EXPERT search भी करते हैं तो आपको हमारे टेलीग्राम चैनल का लिंक, टेलीग्राम चैनल मिल जाएगा, आप ज्वाइन गाइस जरूर कर लीजिएगा। यहाँ पर सब कुछ आपके लिए फ्री में प्रोवाइड किया जाता है, यहाँ पर फैंटेसी की टीम्स प्रोवाइड की जाती है, उसके अलावा बैटिंग की कमाल की प्रेडिक्शन, सब कुछ आपके लिए फ्री में है, ठीक है। और मैक्सिमम मैचेस की यहाँ पर गाइज आपको टीम्स मिलती है, ठीक है, तो जरूर ज्वाइन कर लीजिएगा। उसके अलावा गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में एक कमाल की बैटिंग एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा गाइज, जिसमें गाइज मैं खेलता हूँ और मेरी टोटल विनिंग आपको पता है कितना हो चुका है, टेन लैक्स, ठीक है। बहुत तगड़ी एप्लीकेशन है one win one win betting application, जिसमें अगर आप भी खेलते हैं तो आपका भी बहुत तगड़ा प्रॉफिट होगा। और मैं गाइस डेली प्रेडिक्शन देता हूं एकदम फ्री में, और 90% प्रेडिक्शन मेरे सही जाते हैं। ऑलरेडी मैं 10 लैक्स जीत चुका हूं, तो अगर आपको भी जीतना है इस बैटिंग एप्लीकेशन से बहुत सारे पैसे, और आपको गाइस फैंटेसी का लॉस रिकवर करना है, हमेशा प्रॉफिट में रहना है, तो एक बार गाइस वन विन में जरूर खेलिए, ठीक है। इतना ज़्यादा आप डिपॉजिट करके यहाँ पर ड्रीम इलेवन में खेलते हैं, एक बार वन विन में भी खेल कर देखिएगा इस, इस एप्लीकेशन के रिलेटेड मैंने दो वीडियोस बनाई हैं, तो अगर दोनों वीडियोस आप देख लेते हैं तो आप सारा कुछ इस एप्लीकेशन के रिलेटेड समझ जाएंगे। फिर गाइज आप इजीली इस एप्लीकेशन में बेट लगाकर खेल सकते हैं। बहुत ईजी है गाइज इस एप्लीकेशन में खेलना।
आप चाहे तो स्टार्टिंग में मैं जो प्रेडिक्शन देता हूँ उसी के साथ भी आप खेल सकते हैं, लेकिन खेलिएगा ज़रूर। इसका भी लिंक आपको वीडियो का डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर अभी डाउनलोड करके साइन अप कर लीजिए promo code S K eleven expert use करके। उसके बाद आप जब आप deposit करेंगे तब भी अगर आप promo code S K eleven expert use करते हैं तो गाइज आपको अच्छा खासा bonus मिल जाएगा, ठीक है। तो ध्यान रखिए, 1WIN में ज़रूर खेलिए, बहुत तगड़ी बैटिंग एप्लीकेशन है, आपका बहुत तगड़ा प्रॉफिट होगा, ठीक है। मैं सबसे ज़्यादा रिकमेंड आपको कर रहा हूँ कि आप यहाँ पर जरूर खेलें, ठीक है। उसके अलावा भी गाइज आपको दो और यहाँ पर फैंटेसी एप्लीकेशन का लिंक मिलेगा, एक है गाइज Vision11 और एक है स्पॉट से। दोनों एप्लीकेशन में आपको कबड्डी मैचेस के लिए ज़्यादा रिकमेंड करूँगा। ऑलरेडी गाइज मैं दोनों एप्लीकेशन से काफ़ी सारे ग्रैंड लीग्स कबड्डी मैच में जीत चुका हूँ और ये रिसेंट वाला ग्रैंड लीग का प्रूफ है गाइज दोनों एप्लीकेशन से। दोनों एप्लीकेशन में कॉम्पिटिशन बहुत कम है, कबड्डी के लिए हाईली रिकमेंड करूंगा because कोई क्रेडिट का प्रॉब्लम इसमें रहता नहीं है। तो कबड्डी मैचेस में आप बहुत तगड़ी टीम्स बना सकते हैं और कबड्डी की गाइस मैं आपको स्पेशल टीम्स देता हूं इन दोनों एप्लीकेशन की, तो आप चाहें तो इन दोनों एप्लीकेशन को भी डाउनलोड करके साइन अप करके खेल सकते हैं। ये दोनों एप्लीकेशन भी, ये फैंटेसी एप्लीकेशन है, इसमें लो कॉम्पिटिशन है, तो आपका बहुत ईजी विनिंग भी होगा और आप बहुत अच्छा प्रॉफिट में भी रहेंगे, ठीक है गाइस। तो आप इन दोनों एप्लीकेशन में चाहे तो खेल सकते हैं। उसके अलावा गाइस कुछ दिनों पहले ही, एक दिनों पहले ही ने गाइस मैंने एक आपके लिए और कमाल की फैंटेसी ऐप मैं लेकर आया हूं, जिसका फीचर जो है काफ़ी यूनिक है। इस एप्लीकेशन का नाम है एफएलसी, यानी कि फैंटेसी लीग सर्कल। आप इस एप्लीकेशन के बारे में बिल्कुल नहीं जानते होंगे। इस एप्लीकेशन का सबसे मेन फीचर ये है कि इसमें आप तीन प्लेयर्स के साथ टीम बना सकते हैं, ठीक है गाइस। जी जी हाँ गाइस, आपने सही सुना, मात्र तीन प्लेयर्स के साथ आप टीम बनाकर एफएलसी एप्लीकेशन में बहुत तगड़ा प्रॉफिट अर्न कर सकते हैं। अभी मैंने स्टार्ट ही किया खेलना और मेरा अच्छा प्रॉफिट हो रहा है। मेरे पहली विनिंग आप देख सकते हैं आपके सामने है, जो कि मैंने कल कल के मैच में की है। तो अगर आपको यहाँ पर खेलना है तो यहाँ पर गाइज मैं डोमिनेट करने वाला हूँ। पहले मैं आपको बता देता हूँ, बहुत तगड़ा फीचर है तीन प्लेयर के साथ खेलने का। तो अगर खेलना है तो इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, जाकर डाउनलोड कर लीजिए। Refer code S K eleven expert use कर लीजिएगा साइन अप करते वक्त, आपको हंड्रेड का साइन अप bonus मिल जाएगा। ध्यान रखिए, मात्र तीन प्लेयर के साथ फैंटेसी आप खेल सकते हैं एफ एल सी में। उसके अलावा इलेवन प्लेयर्स के साथ भी खेल सकते हैं, लेकिन जो थ्री प्लेयर फैंटेसी है वो मेरा फेवरेट है, इसलिए मैं आपको रिकमेंड कर रहा हूँ। अगर आपको तीन प्लेयर फैंटेसी खेलना है तो आप एफ एल सी ऐप पर खेल सकते हैं, ठीक है। बहुत तगड़ा फीचर है, आपका बहुत तगड़ा प्रॉफिट होगा। और अभी गाइज ये एप्लीकेशन एकदम न्यू है और एकदम ट्रस्टेड है, एकदम जेन्युइन है, तो बहुत लो कंपटीशन भी है, इसलिए आपके विनिंग के चांसेस हाई है। तो आप चाहें तो गाइज कुछ यूनिक अगर आपको करना चाहते हैं तो आप एफएलसी एप्लीकेशन में खेल सकते हैं, ठीक है। इसका भी लिंक आपको वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। अब चलिए गाइज हम यहाँ पर टीम डिस्कस कर लेते हैं, ठीक है। टीम डिस्कस करने से पहले गाइज मैं आपको यहाँ पर दो मैचेस की अगर मैं आपको रिजल्ट दिखाऊँ, दो अंडर नाइनटीन वर्ल्ड कप के latest under nineteen world cup matches के रिजल्ट्स, तो यहाँ पर गाइज मैं आपको माई मैचेस में लेकर आया हूँ। ये कल का बांग्लादेश और इंग्लैंड अंडर नाइनटीन का मैच का रिजल्ट है, जो मैंने आपको सेम टीम दी थी टेलीग्राम चैनल पर, उसी के साथ में खेला था और काफ़ी अच्छा रिजल्ट था। उसके अलावा गाइज उससे पहले अगर इंडिया अंडर नाइनटीन साउथ अफ्रीका का देखेंगे तो इसमें भी काफ़ी तगड़ा रिजल्ट था, जो मैंने सेम टीम आपको टेलीग्राम चैनल पर दी थी, उसी के साथ में खेला था और बहुत तगड़ी रैंक गाई आई थी।
गाइज आई थी, ठीक है। ग्रैंड लीग और मिनी ग्रैंड लीग में भी बहुत अच्छी रैंक आई थी। तो पिछले दो मैचेस अंडर 19 के काफ़ी अच्छे गए, तो होपफुली ये मैच भी अच्छा जाएगा। लेकिन गाइज एक बात का ध्यान रखिए, मैं कभी भी आप, आपको अपनी टीम कॉपी पेस्ट करने को नहीं कहता हूँ, ठीक है। आप खुद से टीम करने की अगर ट्राई करेंगे तो मेरे हिसाब से आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। तो गाइज खुद पर कॉन्फिडेंस रखिए और खुद से टीम्स करने की ट्राई करिए, ठीक है। अब यहाँ पर हम विकेट कीपर सेक्शन पर आते हैं, जहाँ पर एस लियांगे और टी एस नेल। एस लियांगे गाइज यहाँ पर विकेट कीपिंग करे श्रीलंका की तरफ से, तो मैं करेक्ट आपको कर देता हूँ। तो यहाँ पर गाइज एस लियांगे काफ़ी अच्छा खेले, ठीक है, तो मैं इनको ही रिकमेंड करूँगा कि आप इनके साथ ही जाइए। टॉम स्नेल थोड़ा बैटिंग ऑर्डर में ज़्यादा नीचे आते हैं, तो लियांगे ही आपके लिए सेफ ऑप्शन है, आप इनके साथ ही जाइए, ठीक है, वही आपके लिए बेस्ट रहेगा। आते हैं गाइस हम बैटर सेक्शन पर, जहां पर सबसे पहले आपको किसे लेना है, आपको पता है गाइस सबसे पहले यहां पर लेना है एस डैनियल को, जो कि श्रीलंका की तरफ से ओपन भी करेंगे, साथ में ओवर्स भी डालेंगे। लास्ट मैच में दो विकेट भी लेकर गए थे, आपको याद होगा तो, तो इनको आप सबसे पहले ले लीजिए। नेक्स्ट गाइस मैं यहाँ पर विले को लूंगा, जो कि ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 के लिए ओपन करेंगे। पहला मैच में इनका सिलेक्शन बहुत कम कम था, इन्होंने हमें जिताया है गाइस, ठीक है, और बहुत अच्छे प्लेयर भी हैं, इनका टेक्निक बहुत अच्छा है, तो मैं इनको भी जरूर लूंगा। अब गाइस अगर मैं तीसरा बैट्समैन की बात करूं तो यहाँ पर पवन पाथिराजा कुछ खास नहीं खेले, वैसे प्लेयर ठीक है, लेकिन मैं उतना ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा। कैलावी को ग्रैंड लीग के लिए ही रखिए, ठीक है। आर सोमानाथे हैं, ठीक है, आप इनको भी ले सकते हैं, लेकिन मैं उतना इनको भी सजेस्ट नहीं करूंगा। उसके अलावा मिलर यहाँ पर ओपन करते हैं ऑस्ट्रेलिया से, लेकिन इनको भी मैं ज़्यादा सजेस्ट नहीं करूंगा गाइस, अगर पर्सनली मुझसे पूछेंगे तो, ठीक है। मैं अभी के लिए गाइस कैलावी को ही ले लेता हूँ, ठीक है, यही मुझे एक अच्छे बैट्समैन लग रहे हैं। इनका अभी मैंने स्टैट्स दिखाया था डोमेस्टिक का, काफ़ी अच्छा था, तो हम इनके साथ ही चलते हैं। पवन पाथिराजा को आप ग्रैंड लीग में ट्राई कर लीजिएगा, और ये आपके लिए अच्छे डिफरेंशियल पिक्स भी बन सकते हैं स्मॉल लीग के लिए, ठीक है। अच्छे बैट्समैन है, पहले मैच में नहीं चले, लेकिन ये आपके लिए अच्छा डिफरेंशियल पिक का काम कर सकते हैं, ठीक है, तो आप उनका ध्यान रखिएगा। अब आते हैं गाइस हम ऑलराउंडर सेक्शन पर। यहाँ पर बहुत अच्छे अच्छे ऑलराउंडर हैं, ठीक है। चार प्लेयर हमें लेना ही है। सबसे पहले राधा कृष्णन एंड कोनाली को हम ले लेते हैं। ये दोनों प्लेयर सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर हैं ऑस्ट्रेलिया अंडर 19 के। कूपर कोनोली टीम के कैप्टन है और एन राधा कृष्णन यहाँ पर टीम के सबसे इंपॉर्टेंट ऑलराउंडर है, तो इन दोनों को सबसे पहले लेते हैं। नेक्स्ट हम वेलागो को लेंगे, इनको भी ड्रॉप नहीं करना है। श्रीलंका अंडर 19 के सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर यही है, ठीक है। ज़्यादा रोल इनका बॉलिंग से रहता है, लेकिन बैटिंग से भी रन कर सकते हैं, तो ये तीनों को बिना तो बिल्कुल नहीं जाना है। अब हमें चौथा प्लेयर लेना है, जिसमें दो ऑप्शन, दो तीन ऑप्शन है गाइस, ठीक है। अगर देखेंगे तो विक्रमा सिंघे हैं, एस राजा पक्षा है, आई हिगिंस मैं उतना रिकमेंड नहीं करूंगा, ग्रैंड लीग में मे बी उतना नहीं, रविन डी सिल्वा है, ये तीन प्लेयर्स हैं। यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो यहाँ पर ये जो विक्रमा सिंघे हैं ये ओपन करते हैं और साथ में गाइज ये बॉलिंग भी करते हैं, ठीक है। लास्ट मैच में इन्होंने चार से पाँच ओवर की बॉलिंग भी की। सदीसा राजापक्षा श्रीलंका अंडर 19 के एक्चुअली सबसे मेन बैट्समैन है, ठीक है, तो ये भी कमाल के डिफरेंशियल है। एशिया कप में आपने देखा सबसे ज़्यादा रन इन्होंने ही किए, ये वन डाउन बैटिंग करते हैं और साथ में कुछ ओवर्स भी डाल सकते हैं। और नेक्स्ट यहाँ पर आते हैं रविंद्र डी सिल्वा, जो कि एक बॉलिंग ऑलराउंडर है, ज़्यादा रोल बॉलिंग से, लेकिन लेग स्पिन डालते हैं, ठीक है। तो अभी के लिए रविंद्र डिसिल्वा को आप ग्रैंड लीग के लिए रखिए, ठीक है। स्मॉल लीग के लिए राजा पक्षा एंड विक्रमा सिंघे में किसी एक को आपको लेना होगा। मैं एस राजा पक्षा के साथ हूँ, ये थोड़ा रिस्की कॉल है, लेकिन मैं इनके साथ हूँ गाइज, आप प्लीज़ विक्रमा सिंघे को ले सकते हैं।
मैं राजा पक्षा को थोड़ा ज़्यादा बेटर बैट्समैन मानता हूँ, इसलिए मैं उनके साथ हूँ। आपको ज़्यादा सेफ जाना है प्लीज़ आप विक्रमा सिंघे कर सकते हैं गाइस, ठीक है। और ग्रैंड लीग में रविन डी सिल्वा को ट्राई कर लीजिएगा, जरूर इनको आपको ट्राई करना है ग्रैंड लीग की टीम्स में, ठीक है। लेग स्पिनर है, विकेटें ले सकते हैं, ऑस्ट्रेलिया को तंग कर सकते हैं, तो ध्यान रखिएगा ग्रैंड लीग में इनको जरूर ट्राई करें। हिगिंस को भी आप कुछ टीम्स में ग्रैंड लीग में ट्राई कर सकते हैं, ज़्यादा में नहीं, कुछ में कर लीजिएगा, लेकिन ज़्यादा में रवीन डी सिल्वा को लेना है। यहाँ पर गाइज आप अपना कॉल लीजिए, विक्रमा सिंघे को लेना है तो आप उनको ले सकते हैं, ठीक है। और अगर किसी ऐसे प्लेटफॉर्म पर खेल रहे हैं जहाँ पर विक्रमा सिंघे अगर बैटर सेक्शन में है, देन कैलावी की जगह गाइज आप विक्रमा सिंघे ले लीजिएगा, ठीक है, वो आपके लिए ज़्यादा बेटर रहेगा। अब यहाँ पर हम आ जाते हैं बॉलिंग सेक्शन पर, जहाँ पर अगर आप देखेंगे गाइस तो बहुत अच्छे अच्छे बॉलर्स हैं, ठीक है। यहाँ पर जो सबसे कम सिलेक्शन आपको दिख रहा है मात्र पाँच परसेंट एच बाजवा, ये बॉलर गाइस सबसे बेस्ट है, ठीक है। इनके कैप्टन ने बहुत ज़्यादा तारीफ की है, भले ही पहले मैच में इनको विकेट ना मिला हो, लेकिन गाइस ये बॉलर तंग कर सकता है, ठीक है। तो ध्यान रखिए, बहुत तगड़े डिफरेंशियल पिक रहेंगे ग्रैंड लीग में, तो मस्ट ट्राई करना है, लेकिन स्मॉल लीग के लिए भी बहुत अच्छे डिफरेंशियल रहेंगे, ठीक है। तो आप इनका ध्यान रखिए। उसके अलावा अभी के लिए बॉलिंग सेक्शन में अगर मैं बात करूँ तो डब्लू शहन को मैं यहाँ पर अभी के लिए लूँगा, जो कि लेफ्ट आर्म ऑर्थोडॉक्स डालते हैं श्रीलंका अंडर 19 की तरफ से, मेरे हिसाब से ऑस्ट्रेलिया को तंग कर सकते हैं अपनी स्पिन से, तो मैं इनको लूँगा। उसके अलावा गाइज यहाँ पर टॉम वाइटने को आप ले सकते हैं, जो कि फास्ट बॉलिंग करेंगे ऑस्ट्रेलिया से। रॉड्रिगो गाइज फास्ट बॉलिंग करेंगे, साथ में कुछ यहाँ पर यहाँ पर बैटिंग से रन्स भी कर सकते हैं, तो एक्चुअली ग्रैंड लीग के लिए ठीक पिक है। पाथिराना श्रीलंका अंडर 19 के लास्ट वीडियो में मैंने बोला सबसे मेन बॉलर है फास्ट बॉलर, तो आप इनका भी ध्यान रखिए, ये भी अच्छे पिक बनेंगे। एच बाजवा, हम इनको इग्नोर नहीं कर सकते, ये भी अच्छे प्लेयर हैं। ए चाहिल भाई गाइस ऑलराउंडर है ये भी, ठीक है, तो इनको भी ग्रैंड लीग में आप ट्राई कर लीजिए ए चाहिल को, ठीक है। साल्जमैन भी है, लेकिन उतना मैं साल्जमैन को रिकमेंड नहीं करूँगा, ठीक है। अभी हमें दो बॉलर लेना है, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है गाइस, ठीक है। यहाँ पर जो बंदा यहाँ पर बॉलर अच्छे से प्रेडिक्ट कर लेगा वो मेरे हिसाब से गेम लेकर जाने वाला है, ठीक है। तो यहाँ पर आप अच्छे से प्लेयर्स पिक करने की ट्राई करिए। मैं गाइस अभी के लिए क्या कर रहा हूँ, मैं अभी के लिए गाइस यहाँ पर बाजवा को तो मैं पक्का लूँगा, भले या जो कुछ हो जाए, भले ही जितना भी रिक्स हो, मैं इनको पक्का लूँगा। अब मुझे एक और बॉलर लेना है जिसमें मैं विटनी, वाइटनी और पाथिराना में कन्फ्यूज हूँ कि इन दोनों में से किसे लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर थोड़ा बहुत बड़ा कन्फ्यूजन है कि किसे लें। मैं अभी के लिए वाइटने के साथ हूँ, ठीक है। थोड़ा यहाँ पर ऑस्ट्रेलिया का जीतने का ज़्यादा चांस है तो मैं वाइटने के साथ हूँ। अब प्लीज़ पाथिराना को भी आपको लेना है, आप ले सकते हैं, ठीक है। वो भी मेन बॉलर है यहाँ पर श्रीलंका के, तो आप इनका ध्यान रखिएगा। तो ये गाइस बनता है अभी के लिए टीम का प्रीव्यू। इसमें अगर मैं कैप्टनसी वाइस कैप्टनसी के ऑप्शन की बात करता हूँ तो सबसे बेस्ट ऑप्शन तीन ही प्लेयर है, राधा कृष्णन, कनोली, वेलागे, ठीक है, ये तीन प्लेयर हैं, ठीक है। वैसे डेनियल भी ठीक है, लेकिन ज़्यादा मैं इन तीनों प्लेयर्स को रिकमेंड करूंगा। अगर मुझसे आप पूछेंगे तो मेरे कैप्टन है राधा कृष्णन, वाइस कैप्टन है कूपर कनोली। आप वेलागो को भी कर सकते हैं अगर आपको करना है तो, ठीक है। लेकिन थोड़ा ऑस्ट्रेलिया का पलड़ा भारी है तो मैं इन दोनों ऑलराउंडर्स के साथ जा रहा हूँ। आपको वेलागे के साथ जाना है तो आप उनके साथ भी जा सकते हैं, ठीक है।
और गाइज डैनियल आपके लिए एक अच्छे ग्रैंड लीग के सीवीसी के ऑप्शन रहेंगे, ठीक है। और साथ में गाइज यहाँ पर कौन रहेगा, डैनियल के साथ में यहाँ पर बाजवा, ठीक है। बाजवा को कोई नहीं करेगा, बाजवा को तो कोई लेगा भी नहीं ग्रैंड लीग में। मैं कह रहा हूँ आपको इनको कुछ टीम्स में सीवीसी ट्राई कर लेना है, ठीक है, क्योंकि श्रीलंका की बैटिंग कमजोर है तो बाजवा विकेटें ले सकते हैं, ठीक है। तो ये बात का ध्यान रखिएगा। ये गाइज अभी के लिए टीम का प्रीव्यू है, इसमें हंड्रेड परसेंट चेंजेस होने वाली है। जो फाइनल टीम अपडेट रहेगी वो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहेगी। तो अगर आपने अभी तक हमारे टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन नहीं किया है तो फटाफट से जाइए गाइज वीडियो के डिस्क्रिप्शन में, वहां पर आपको पहला लिंक ही हमारे टेलीग्राम चैनल का मिलेगा, जाकर ज्वाइन कर लीजिए। फाइनल टीम आपको वहीं पर मिलेगी, ठीक है। तो ये बात का आप ध्यान रखिएगा। तो बस गाइज आज के इस वीडियो में इतना ही। आशा करूंगा वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो प्लीज़ गाइज वीडियो को लाइक करना ना भूलें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। और अगर अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को भी ऑन कर ले ताकि आप आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन मिस ना कर सकें। तो बहुत जल्द गाइज मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में।